एक जंगल में चूचू नाम की chidiya रहा करती थी। उसके माता पिता का देहांत बचपन में ही हो गया था। वह अपने चाचा चाची के पास रहा करती थी। उसके चाचा चाची उस पर बहुत ज़्यादा अत्याचार किया करते थे। एक दिन उसकी चाची उसके चाचा से कहती हैं,
अजी देखो, मैं तो परेशान हो गई हूँ। हमारे क्या खुद के दो बच्चे कम हैं जो इस तीसरी को भी आप उठा लाए? अब मैं इसको भी पालूँ? देखो मुझसे नहीं पलेगी, या तो आप इसे अनाथ आश्रम में भेजिए या फिर घर का सारा काम कराइए। एक तो मैं इनका काम भी करूँ, इनका खाना भी बनाऊँ, मैं नौकरानी हूँ क्या? अरे तुम क्यों गुस्सा करती हो भगवान, छोटी बच्ची तो है वो, बड़ी हो जाएगी, कल को हम उसकी शादी कर देंगे, क्यों फिक्र कर रही हो? हाँ हाँ, हम तो शादी करेंगे उनकी, जितना भी पैसा मैंने जोड़ा है अपनी बच्चियों के लिए वो तुम इसकी शादी में लगा देना, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। तुम इसे अनाथ आश्रम भेजोगे वो भी कल ही। ये तुम कैसी बातें कर रही हो, मेरे बड़े भाई की बेटी है वो। हाँ तो क्या हुआ, अब वो मर गए ना, अब उसका बोझ हम थोड़ी ना उठाएंगे। तुम इसे कल ही अनाथ आश्रम भेजोगे।
बेचारी चूचू chidiya सुन रही होती है। वह वहाँ से चली जाती है।
<laughs> मेरे मम्मी पापा मुझे बचपन में ही छोड़कर चले गए। मैं चाचा चाची के पास रही, चाची हमेशा मुझे डांटती रहती है, चाहे मेरी गलती हो या नहीं हो। पापा, I miss you. Mummy. चूचू चूचू। हाँ हाँ चाची। एक काम कर, किचन में जा, वहाँ पर तेल गरम हो रहा है, जा करके पकोड़े बना ले। जी जी चाची, मैं बना लेती हूँ।
बेचारी चूचू chidiya किचन में जाती है और वहाँ पर गरम गरम तेल में पकोड़े बनाने की तैयारी करती है। तभी पीछे से उसकी चाची आती है और उसे धक्का दे देती है। चूचू गरम गरम तेल में गिर जाती है और जल जाती है। तभी उसके चाचा भी वहाँ आ जाते हैं।
चूचू चूचू, ये क्या हुआ? डॉक्टर को बुलाओ। वह डॉक्टर को दिखाते हैं। अरे आपकी भतीजी तो पूरी तरह जल चुकी है, इसका इलाज कराना पड़ेगा। हमारे पास इतना पैसा नहीं कि हम इसका इलाज कराएं, बस दवाई दे दीजिए और जाइए यहाँ से।
डॉक्टर दवाई देके वहाँ से चले जाते हैं। ऐसे ही समय बीतने लगता है और चूचू chidiya भी जले हुए शरीर के साथ बड़ी होने लगती है।
देखो जी, अब हद हो गई है, अब मैं इस बच्ची को और ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकती। तुम इसे अनाथ आश्रम भेजोगे या नहीं भेजोगे? हाँ हाँ ठीक है भगवान, मैं भेज दूंगा, मैं कल ही भेज दूंगा।
चूचू chidiya ये सारी बातें बचपन से ही सुनती आई है। अब वह ये बातें सुन सुनकर बड़ी हो गई है। वह फैसला करती है कि वह इस घर को छोड़कर चली जाएगी। एक रात सब लोग सो रहे होते हैं। चूचू chidiya अपना सामान उठाती है और घर से निकल पड़ती है।
चलते चलते रास्ते में वह थक जाती है तो एक पेड़ के नीचे बैठ जाती है।
<laughs> मुझे नहीं पता मैंने सही किया या गलत, लेकिन चाचा चाची के ऊपर मैं बोझ बन गई थी और मुझे वहाँ से आना ही था, इसलिए मैं सब कुछ छोड़कर आ गई।
वहीं पर पेड़ के पास एक नदी होती है, उसके पास एक पुरानी नाव खड़ी होती है।
अरे यहाँ पर तो ये पुरानी नाव खड़ी है। मैं एक काम करती हूँ, इसी को अच्छे से सजा लेती हूँ और अपने लिए घर बना लेती हूँ।
चूचू चिड़िया उस नाव के पास जाती है और उसे सजाने लगती है। देखते ही देखते वह उस नाव को बहुत सुंदर कर लेती है।
वाह, मेरा घर तो बहुत सुंदर लग रहा है। अब मुझे चाचा चाची के घर पर रहने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब मैं अपने घर पर रहूँगी, इस सुंदर से घर में।
वह उस बोट में रहना शुरू कर देती है। एक बार एक चिड़िया का बच्चा एक पेड़ के बीच फंस जाता है।
Mummy, mummy, mummy.
उधर से एक जालिम चील जा रही होती है। उसकी नज़र उस बच्चे पर पड़ती है।
अरे वाह, आज तो मेरे खाने का इंतज़ाम हो गया है। मुझे खुद ही भोजन मिल गया। अब मैं जाकर इस बच्चे को खा लेती हूँ। हाँ, मेरा पेट भी भर जाएगा। चलो तो फिर इसे खाने चलते हैं।
वह जालिम चील उस बच्चे के पास पहुँचती है। वह उस बच्चे की तरफ देखती है।
Mummy, mummy, mummy.
वह उस बच्चे की आँखों में देखती है।
अरे ये बच्चा तो बहुत ही मासूम है और कितना प्यारा है। मुझे इस बच्चे की जान बचानी चाहिए।
वह उस बच्चे की तरफ देखती है और उसके मन में उस बच्चे के लिए ममता पैदा हो जाती है। वह उस बच्चे को पेड़ से निकालती है और अपने साथ अपने घोंसले में ले जाती है।
ये बच्चा तो बहुत ही प्यारा है और मेरा भी तो अपना कोई बच्चा नहीं है। मैं इस बच्चे को नहीं खाऊंगी, मैं इस बच्चे को अपने पास रखूंगी और अपने बेटे की तरह पालूंगी। मम्मी, मम्मी, भूख, भूख। लगता है मुझे इस बच्चे को भूख लगी है। मैं इसके लिए दाना लेकर आती हूँ।
वह जालिम चील उड़कर जाती है और बच्चे के लिए दाना लेकर आती है। ये सब उसके जंगल के पक्षी देख रहे होते हैं। गोरी चिड़िया अपने साथी पक्षियों से कहती है,
अरे तुम्हें पता है वो जालिम चील फिर से किसी का बच्चा उठा कर ले आई है। पर हम सबके बच्चे तो हमारे पास हैं, वो किसका बच्चा लेकर आ गई है? मुझे नहीं पता वो बच्चा किसका लेकर आई है, लेकिन वो एक बच्चा लेकर आई है और हमें उसकी जान बचानी होगी, वरना वो उस बच्चे को मारकर खा जाएगी। मुझे लगता है कि वो बच्चा ज़रूर दूसरे जंगल से उठाकर लाई है। हाँ मिठू तोता, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, हमें कुछ ना कुछ करके उस बच्चे की जान बचानी चाहिए।
ये सोचकर सभी पक्षी डंडा लेकर चील के पास जाने लगते हैं। वह लोग जब चील के पास पहुँचने वाले होते हैं तो चील की नज़र उन पक्षियों पर पड़ती है।
अरे ये पक्षी लोग यहाँ क्यों आ रहे हैं? लगता है इन्होंने मुझे बच्चे के साथ देख लिया है और ये सोच रहे हैं कि मैं बच्चा खा लूँगी, तभी ये मुझे मारने आ रहे हैं। ये मेरा बच्चा छीन लेंगे, मैं अपना बच्चा इन्हें नहीं दूँगी। मम्मा, मम्मा, ये कौन है? मम्मा, मैं इस बच्चे को उठाकर यहाँ से चली जाती हूँ।
वह उस बच्चे को उठाकर वहाँ से चली जाती है। जैसे ही पक्षी वहाँ पहुँचते हैं, वहाँ चील नहीं होती है तो वह उसका घोंसला तोड़ देते हैं और वहाँ से चले जाते हैं। चील दूसरे घोंसले में अपने बच्चे को ले जा कर के रख देती है। तभी चील की एक बहन वहाँ आती है।
अरे तुम तो बहुत जालिम चील हो, तो तुमने इस बच्चे को क्यों रख रखा है और ये बच्चा किसका है? अरे ये बच्चा मुझे एक पेड़ में फंसा हुआ मिला तो मैंने इस बच्चे की जान बचा ली। तो जब तुमने इस बच्चे की जान बचा ली तो इसे अब तक खाया क्यों नहीं? इसे क्यों रख रखा है तुमने? अरे मैं इस बच्चे को नहीं खाऊंगी, मैंने इसे अपना बेटा बनाया है और मैं ही इसे पालूंगी। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, तुम एक जालिम चील हो, तुम तो हमारी पूरी चील जाति का नाम बदनाम कराओगी। तुम्हें इस बच्चे को खा लेना चाहिए। नहीं, मैं इसे अपना बेटा मानती हूँ, ये मेरा बच्चा है, मैं इसे नहीं खाऊंगी, मैं इसे पालूंगी। तुम ऐसा नहीं कर सकती। अगर दूसरी चीलों को ये बात पता चली तो वे सब तुम्हारी दुश्मन हो जाएंगी। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो मेरे बारे में क्या सोचती हैं, मैं अपने बच्चे को नहीं खाऊंगी। ठीक है, अगर तुम्हारी यही मर्ज़ी है तो मैं भी जा रही हूँ और मैं भी अब कभी तुमसे मिलने नहीं आऊँगी। तुम इस बच्चे के साथ ही रहो।
ये कहकर चील की बहन भी वहाँ से चली जाती है। बेचारी चील, उसका परिवार भी उसे छोड़ देता है और जंगल के दूसरे पक्षी भी उसे मारना चाहते हैं। वह अपने बच्चे के साथ खुश रहती है। वह दोनों खेलते हैं। वह अपने बच्चे से बहुत प्यार करती है।
मम्मा मम्मा, देखो ना, ये सारे पक्षी कैसे उड़ रहे हैं। मैं तो छोटा हूँ, मुझसे तो उड़ना भी नहीं आता। अरे बेटा, मैं हूँ ना, मैं तुम्हें उड़ना सिखाती हूँ। पहले पंख फैलाते हैं, पंखों में हवा भरते हैं और धीरे धीरे पंख हिलाते हैं और उड़ते जाते हैं। मम्मा, अगर हम नहीं उड़े और हम गिर गए तो हमारे चोट लग जाएगी। <laughs> हाँ बेटा, अगर हम गिर गए तो हमारे चोट लग जाएगी, पर तुम फिक्र मत करो, तुम्हारी मम्मा है ना, वो तुम्हें गिरने नहीं देगी।
इधर जंगल के सभी पक्षी प्लेन बनाते हैं।
हमें उस बच्चे की जान बचानी ही होगी, कहीं वो चील उसे खा ना जा। हम एक काम करते हैं, हम उस चील के घोंसले के आगे एक मांस का टुकड़ा डाल देते हैं और उस मांस के टुकड़े में जहर भर देते हैं। जैसे ही चील उसे खाएगी फिर मर जाएगी। हाँ, आपने तो बहुत ही अच्छा प्लान बनाया है। चलो हम उसके घोंसले की तरफ चलते हैं।
सभी पक्षी मांस का टुकड़ा लेकर उसके घोंसले की तरफ जाते हैं और वह मांस का टुकड़ा उसके घोंसले के पास डाल देते हैं। चील अपने बच्चे के साथ अपने घोंसले में आती है।
अरे ये खुशबू कैसी आ रही है? ये तो मांस की खुशबू है। मम्मा, मांस क्या होता है? कुछ नहीं बेटा, तुम यहीं रुको, मैं अभी देख कर आती हूँ।
ये कहकर वह उस मांस के टुकड़े को देखने जाती है।
अरे ये तो एक मांस का टुकड़ा है, यहाँ ये किसने डाल दिया? लगता है किसी पक्षी की चोंच से छूटकर ये नीचे गिर गया। चलो इसे मैं खा लेती हूँ।
ये सोचकर चील वह मांस खाने लगती है। जैसे ही वह मांस खाती है, जहर अपना काम करना शुरू करता है और वह वहीं पर मर जाती है। दूर से पक्षी ये सब देख रहे होते हैं।
मिट्ठू तोते भैया, लगता है चील मर गई। आप लोग चील को जाकर देखिए और मैं बच्चे को लेकर आती हूँ।
वह बच्चे को अपनी पीठ पर बिठाती है और चील के पास आती है।
अरे मेरी मम्मा, मेरी मम्मा को क्या हुआ? ये ऐसे क्यों पड़ी है? मम्मा, मम्मा। बेटा, ये आपकी मम्मा नहीं है, ये जालिम चील है, ये आपको खा जाती। नहीं, ये मेरी मम्मा है, इन्होंने मुझे पेड़ के बीच से निकाला और मुझे पाला। ये मेरी मम्मा है, ये मेरी मम्मा है, मेरी मम्मा को क्या हो गया? मम्मा उठो ना, उठो ना। मुझे लगता है कि ये चील इस बच्चे को पाल रही थी और हमने एक बेकसूर चील को मार दिया। मम्मा, मम्मा उठो ना।
उसे क्या पता उसकी मम्मा अब कभी नहीं उठेगी।
मुझे बहुत अफसोस है कि हमने एक बेकसूर चील को मारा। हम भूल गए थे कि कोई इंसान कितना ही कठोर क्यों ना हो, लेकिन उसके पास एक दिल तो होता है ना। और चील के दिल में इस बच्चे के लिए बहुत ममता थी।